अजो आज देखते हैं, Rectifier Diode ठीक जैसे, Diode क्या होता है Diode अलग-अलग Type क्यों होते है इसमें एक पहला Type है जिसका नाम है Rectifier Diode तो डैवोड का बारे पढ़े रहे है AC करेन्ट को DC करेंट में complete करना ठीक है और यह जो है हर पावर सप्लाई में नंने या हर जगां पर लगा होता है जहां पर दीसित सी में एकांबट आपके इस तरीके से दिखाई धरेंगे तो जिनका क्या होगा एक करेंट को डीस्ट सो पहचानने जाएंगी तो यह ट्रिफायर का सिंबॉल है सर्किट में इसको डी से री प्रेसंट किया जाता है और ड्रम में क्या बखाब दो पीन होती है वे सिंगल डायोड हो गए डबल डायोड मेंं दो तरह की डबल डायोड एक आता है common और दूसरा आता है common कैट ऊबन सब्सक्राइब को अबने रहते हैं उनको देखें क्या होता आधोर्ड है या को मैं जो शुटोर्ट है गरम इसके मद्यान से डेखें से दिस्कूपर जो सिंबल बना हुआ है क्यों दोनों डायोड के यहों है अपस में जुडि हो और अंदर की डायोड जू होते है ही दोनों सप्लाइब कैसे देंगे इस पॉइंट में ऐसी सप्लाई देंगे तो इन दोनों common anode से क्या होगा minus DC supply जो होगी वो out होगी फुल वे होगी उसी तरीके से common cathode common cathode diode में क्या होगा इस टाइप से रिखेगा जैसे ये diode हम देख रहे हैं तो इसमें symbol अगर आप देखें और इसका internal जो होता है वो इस तरीके से दो डाइवड लगे होते हैं दोनों डाइवड का cathode अपस में जुड़ा हुआ है और यहाँ पर AC supply देंगे यहाँ पर AC supply देंगे तो यह cathode से positive DC supply क्या करेगा यह out करेगा ठीक तो यह जो है single diode मलब single है और यह double diode इसी तरीके से इस diode का क्या आता है package भी आता है जिसको क्या बोलते है bridge diode या bridge package तो bridge में क्या होते है चार diode का package होता है जैसे कि आपका यह diode है और यह diode है तो size में क्या छोटे बड़े यह रहेंगे और यह देखने में symbol आपका इस तरीके से आपका यह देख रहा है तो यहाँ पर क्या symbol बना हुआ है plus minus और यह दोनों बीच में AC इसमें भी देखे हैं यह plus इधर minus और यह AC लिखा हुआ है और इस वाले में देखे हैं तो लिखा नहीं symbol symbol से बना हुआ है कि यहाँ पर क्या है प्लस बना हुआ है यह minus बना हुआ है दोनों AC का symbol है दीख रहा है अब डायोड जो अंदर में जुड़े हुए वो कैसे जुड़े हुए वो इस तरीके जुड़े हुए चार डायोड जो है यह package में इस तरीके से जुड़े हुए यह तो हो गया डायोड जो होते है रेक्टिफाई डायोड की से दिखते है ठीक अब बात करते हैं इनको चेक कैसे कर सकते हैं किसी भी डायोड को चेक करना जाहे जिस भी टाइप का डायोड हो अब यह जैसे हम रेक्टिफाई डायोड की बात कर रहे है तो कैसे चेक करेंगे कि मल्टी मीटर को कहा रखेंगे डौार क काई प्रिंड के मिटर में इस सिंबॉल पर मेंटर को ड certified करेंगे और अब इसमें पहचान करना चाइख क्रदि क्ना करना हूं में डैयॉड को ज़्ऩोरी है धाया कि जिस अब यह रखें अगर ऐसा हो रहा है तो यह रट आपका सही है तोर इसको देखें करेंगे मीटर क्या है वैल्यु शो करेंगे और वाइर आपस में चेंज कर रहे हैं तो डायवड आपका सही है जैसे अगर इसको देखें तो रेड़ वाइर नोट पर रैक कंज़ कर रहा है तो भी वैल्यू क्या दिखा रहा है कहले बussa इसका म penis तो सिंगल का तो शेक करेंगे अगर हम डबल की बात करें अगर यहिसा है सिंगल करना सीखा है वर इसमें क्जोंologne लगे हुए do दाइओड का चेक्क करना होका तो चाह करेंगे राइँ से तरीके से आप sex कर सकते हैं उसी जरीके देखो आप जैसे इस ड्यायओट को चेक करना है तो टेक करेगा है इसको चीक करना है तो ब्लैक वायर काथ४ट पर वड्यूख करेगा चेंज करेंगे तो नहीं ठीक मनला यह डायोड अभी हम चेक कर रहे हैं दूसरा चेक करना है तो रेड़ वायर आपका यहां एनोड पर ब्लैक वायर नोड ब्लैक के लोड वेल्यू शो करेगा अब वायर को आपस में चेंज करेंगे वेल्यू शो नहीं करना चाहिए तो इसका मनला वगर ऐसा हो रहा यह दोनोड आपके सही है फिर यह दोनो चेक करना है तो रेड़ वायर कहा रखेंगे एनोड पर ब्लैक वायर इसकेlic चरणार द्याओ यह चेक होगा और यह हरा और अगर मान लो इसमें से कोई एक डायोड खराब रहेगा तो वह क्या करेगा वेल्यू आपका बिल्कुल बजर शो करेगा या नहीं करेगा जैसे कि एक्जामपल में देखो यह यह क्या होगा जीरो तो मलब यह पहला डायोड आपका क्या है यह शौट दूसरा यह भी शौ है और दूसरा क्या है वह शौट हो गया अब इसको अगर चिक करें तो एक सही है उदर और दूसरा भी सही है मलब यह इसमें से तीन डायोड सही है एक दो और तीन यह अखिला क्या है शौट हो गया तो उस कंडिशन में भी आपको क्या करना पड़ेगा इसको चेंज करके दूसरा लगाना पड़ेगा जहां भी लगा हुआ